Hello kids, today I am going to explain chapter 7 types of family from EVS class second book. आज हम पढ़ेंगे चैप्टर सेवन चैप्टर सेवन का नाम है types of family types of family means family के प्रकार मतलब फैमिली कितने टाइप की होती है इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। Before start the chapter we will see some word meaning types of family. N E I G H B O U R S double O D neighbourhood neighbourhood means क्या होता है? आसपास। M E M B E R member member means सदस्य, जो हमारे घर परिवार के जितने भी सदस्य होते हैं ना, उनको हम बोलते हैं how many member means कितने सदस्य हैं। Then P A R E N T S parents parents यानी माता पिता। देखो, जब मम्मी पापा दोनों के लिए बात की जाती है ना, तब बोला जाता है पेरेंट्स। यदि पेरेंट बोलते हैं, ठीक है, पेरेंट, एस नहीं लगाते, पेरेंट। पेरेंट का मतलब या तो मम्मी या फिर पापा, दोनों में से एक, तो पेरेंट। और यदि पेरेंट्स लिखा है, P A R E N T S parents, parents यानी होता है पापा मम्मी दोनों, ठीक है। The next है M O R E more, more means ज़्यादा। H E A D head, head means होता है मुखिया, जो घर का हेड होता है ना, उसके लिए बोलते हैं मुखिया। जो घर का मुखिया है मीन्स जो ही घर के सारे डिसीजन लेता है कि क्या काम करना है क्या काम नहीं करना है, तो वो होता है head. Then J O I N T joint, F A M I L Y family, joint family. Joint family means संयुक्त परिवार, मीन्स जिसमें दादा दादी, चाचा चाची, पापा मम्मी, सारे कजिन सब एक साथ रहते हैं, वो होती है जॉइंट फैमिली। The next है nuclear family, N U C L E A R nuclear, F A M I L Y family. Nuclear family means एकल परिवार, जिसमें केवल पापा मम्मी और बच्चे होते हैं, वो nuclear family. Then L A R G large, F A M I L Y family. Large family means बड़ा परिवार, जिसमें पापा मम्मी और न्यूक्लियर फैमिली में पापा मम्मी के साथ केवल एक या दो बच्चे, उसको न्यूक्लियर फैमिली बोलते हैं। और जिसमें पापा मम्मी और साथ में चार पांच एक साथ भाई बहन होते हैं, मीन्स दो से ज़्यादा बच्चे, वो फैमिली क्या कहलाती है? लार्ज फैमिली, बड़ा परिवार। Now let's begin the chapter. हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। A family consist of parents and their children. एक फैमिली, एक परिवार जो होता है, कंसिस्ट ऑफ मीन्स बनता है एक पेरेंट्स से और उनके बच्चों से, मम्मी पापा और उनके बच्चों से एक परिवार बनता है। All members of a family live together in a house. All members सभी सदस्य, ऑफ अ फैमिली एक परिवार के सभी सदस्य, लिव टुगेदर एक साथ रहते हैं, इन अ हाउस एक घर में एक साथ रहते हैं। Some families are large while some are small.
सम फैमिलीज कुछ परिवार आर लार्ज बड़े होते हैं वाइल जबकि सम आर स्मॉल कुछ छोटे होते हैं। We see three types of families in our neighbourhood. We see हम देखते हैं थ्री टाइप्स ऑफ फैमिलीज तीन तरह की परिवार, तीन तरह के परिवार इन our neighbourhood हमारे आसपास, हमारे अड़ोस पड़ोस में या हमारे आसपास। नेबरहुड मीन्स मैंने आसपास बताया था, तो नेबरहुड मीन्स आसपास या अड़ोस पड़ोस भी बोल सकते हो। तो हम हमारे आसपास तीन तरह के परिवार देखते हैं। फर्स्ट स्मॉल या nuclear family. Small family means छोटा परिवार या एकल परिवार, nuclear family. Then second is large family, बड़ा परिवार। Third is joint family means संयुक्त परिवार। Okay, now we will read, हम इसके बारे में पढ़ते हैं। फर्स्ट है स्मॉल या न्यूक्लियर फैमिली। स्मॉल फैमिली या न्यूक्लियर फैमिली मीन्स छोटा परिवार या एकल परिवार। There are three और four members in a small family. Small family में कितने मेंबर्स होते हैं? तीन या चार मेंबर्स होते हैं। A small family has parents and there one और टू चिल्ड्रन। स्मॉल फैमिली में पेरेंट्स होते हैं, मतलब माता पिता होते हैं और उनके एक या दो बच्चे, मीन्स या तो एक बच्चा है या फिर दो बच्चे। पिक्चर में दिख रहा है ना, पापा मम्मी और साथ में ओनली वन बच्चा, तो या तो वन चिल्ड्रन होगा या वन चाइल्ड होगा या टू चिल्ड्रन होंगे, ठीक है, एक या दो बच्चे। तो वो फैमिली होती है small family. A small family is a happy happy family. एक स्मॉल फैमिली एक हैप्पी फैमिली होती है। क्यों होती है? क्योंकि स्मॉल फैमिली में पापा मम्मा और एक एक बच्चा होता है या दो बच्चे होते हैं, तो क्या होता है, सब साथ में रहते हैं। उनको क्या होता है, उनको पैसे की दिक्कत नहीं आती है, उनको खर्चे की दिक्कत नहीं आती है। बहुत बड़ा परिवार होगा तो क्या होगा, ज़्यादा बच्चे होते हैं तो पेरेंट्स सारी सुविधा नहीं दे पाते बच्चों को, लेकिन जब स्मॉल फैमिली होती है तो पेरेंट्स सारी विशेष पूरी कर देते हैं बच्चों की और अच्छे से रहते हैं, तो स्मॉल फैमिली में खर्चा भी कम होता है, ठीक है। तो स्मॉल फैमिली एक हैप्पी फैमिली है। Then second है L A R G large, F A M I L Y family. Large family means बड़ा परिवार। A large family has parents and their more than two children. Means large family में पेरेंट्स पापा मम्मी होते हैं और उनके दो से ज़्यादा बच्चे होते हैं। देखिए इस फैमिली में पापा मम्मी हैं और one two three four, four children हैं, ठीक है। फादर मदर के साथ केवल और फोर चिल्ड्रन और हैं, तो यह फैमिली कैसी हुई, लार्ज फैमिली हो गई। The next है J O I N T joint, F A M I L Y family, joint family. A joint family has grandparents, parents, uncles, aunts and their children. एक जॉइंट फैमिली, एक संयुक्त परिवार में ग्रैंड पेरेंट्स दादा दादी, parents papa mummy, uncle aunts चाचा चाची और उन एंड their children और उनके बच्चे, सबके बच्चे, ये सब मिलके एक पूरा जॉइंट फैमिली बनती है, ठीक है। मीन्स चाचा चाची भी होते हैं, पापा मम्मी भी होते हैं, दादा दादी भी होते हैं और बहुत सारे बच्चे होते हैं एक साथ, वह जॉइंट फैमिली होती है। Children of a joint family learn good habits. जो जॉइंट फैमिली में जो बच्चे रहते हैं वह सीखते हैं good habits, good manners and moral values from their grandparents. तो जॉइंट फैमिली में जो बच्चे होते हैं वे बच्चे अच्छी आदतें, अच्छे शिष्टाचार और अच्छी अच्छी नैतिक शिक्षाएं, नैतिक मूल्य सीखते हैं अपने ग्रैंड पेरेंट्स से, अपने दादा दादी से अच्छे आदतें सीखते हैं, अच्छे मैनर्स सीखते हैं, क्योंकि दादा दादी उनको स्टोरी सुनाते हैं तो उससे उनमें बहुत सारे मॉरल वैल्यूज़ के भी बारे में पता लगता है और गुड हैबिट्स भी आती हैं उनमें। A joint family has its own importance in the society. एक जॉइंट फैमिली जो होती है उसका अपना खुद का एक इम्पोर्टेंस होता है इन the society, समाज में। समाज में मतलब उसकी एक अलग इम्पोर्टेंस होती है। सभी लोग उनको बहुत अच्छे से देखते हैं कि वाह ये लोग जॉइंट में रहते हैं, ये सभी लोग एक साथ मिलजुल कर प्रेम से रहते हैं, इसलिए जॉइंट फैमिली की एक अलग इम्पोर्टेंस होती है। The next है रिलेशनशिप। अब रिलेशनशिप के बारे में पढ़ते हैं। All the family members are related to one another. सभी फैमिली के जो मेंबर होते हैं वो आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं और कुछ ना कुछ उनमें रिलेशन होता है। My father's father, मेरे पापा के पापा, वो क्या हुए आपके? Is my grandfather, वह मेरे ग्रैंडफादर हैं, दादाजी हैं। My father's mother is my grandmother, पापा की मम्मी अपनी क्या होती हैं? दादी। तो father's mother is my grandmother. My father's brother is my uncle, मेरे पापा के जो भाई हैं वह मेरे अंकल हैं। और uncle's wife is my aunt, चाची। मेरे पापा के जो भाई हैं वो मेरे चाचा हैं या काका हैं, और जो चाचा हैं उनकी वाइफ क्या कहलाती हैं? चाची, आंट या काकी। माय अंकल्स चिल्ड्रन, मेरे चाचा के जो बच्चे हैं, आर माय कजिन्स, वो सब क्या कहलाते हैं? मेरे कज़िन कहलाते हैं, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ते हैं, देखिए इसमें पिक्चर दिया हुआ है, ये ग्रैंडफादर है, ग्रैंड मदर है, आंट है, अंकल है, फादर है, मदर है, ये my self, ये my sister, then ये कज़िन सिस्टर, ये कज़िन ब्रदर, ठीक है। ये कजिन सिस्टर है और ये कजिन ब्रदर। अंकल आंटी के बच्चे आपके कजिन सिस्टर कजिन ब्रदर कहलाते हैं और जो आपके पापा मम्मी हैं वो उससे क्या होगा, आपकी सिस्टर और आप ब्रदर कहलाते हैं, ठीक है। और चाचा चाची के जो भाई बच्चे होते हैं वो क्या कहलाते हैं, कजिन कहलाते हैं, ठीक है। कजिन सिस्टर और कजिन ब्रदर। Then हम फैक्ट फाइल पढ़ते हैं। Father grandfather is the head of a family. पापा और ग्रैंडफादर और दादाजी हमारी फैमिली के हेड होते हैं। मीन्स यदि स्मॉल फैमिली है या फिर लार्ज फैमिली है, उसमें क्या होता है, पापा मम्मी और बच्चे ही होते हैं, तो उस फैमिली में हेड कौन होता है, फादर। और जॉइंट फैमिली में जहाँ दादा दादी पापा मम्मी चाचा चाची सब साथ रहते हैं, उस फैमिली का हेड कौन होता है, दादाजी, जो सबसे बड़े होते हैं वो ग्रैंडफादर हेड होते हैं। Then pet animals also live with the family. Pet animals पालतू जानवर भी परिवार के साथ में रहते हैं। कई लोग पेट एनिमल्स जानवरों को पालते हैं ना, तो वो भी उनके साथ फैमिली में रहते हैं। Things to remember, parents and their children make a family. बच्चे, माता पिता और उनके बच्चे मिलकर एक परिवार बनाते हैं। A small family leads a happy family. एक स्मॉल परिवार, एक छोटा परिवार जो होता है वह एक अच्छे परिवार का, एक खुश परिवार का नेतृत्व करता है। मीन्स स्मॉल फैमिली हमेशा हैप्पी फैमिली होती है। Children in a joint family learn good values from their grandparents. Grandparents दादा दादी मीन्स जॉइंट फैमिली में रहने वाले बच्चे अपने दादा दादी से अच्छी वैल्यूज़ मतलब नैतिक मूल्य, अच्छी आदतें सीखते हैं। Students, here your chapter has been finished and I think you understand this chapter very well. Thank you.